नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का Global Herald News में स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आज मौका है और पूरे देश और दुनिया में आज का दिन हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। ग्लोबल हेराल्ड के स्टूडियो में आज हमारे साथ में एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिन जो सिर्फ और सिर्फ उनका नाम ही उनकी पहचान है, उनका काम ही उनकी पहचान है। माला सिंह ठाकुर जी हमारे बीच में हैं, जो कि दुर्गा वाहिनी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की संयोजिका हैं और बहुत सारी ऐसी महिलाएँ, ऐसी लड़कियों को आपने ऐसा सशक्त किया है कि आज वो अपने दम पर पूरी दुनिया में, पूरे भारत देश में अपना नाम कर रही हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है माला जी। अ, सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि बदलाव तो आज दिन ब दिन हो रहे हैं हमारे देश में, महिलाओं की परिभाषा भी बदल रही है। आप किस तरीके से देखते हैं आज के दौर की महिला को?
अ, मैं थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगी। हम बात करते हैं कि हिंदुस्तान की परिप्रेक्ष्य की बात करते हैं। हिंदुस्तान में सशक्तिकरण कभी कोई विषय रहा नहीं। चाहे सीता माता से बात करी जाए और आज तक की बात की जाए तो पहले स्वयंवर हुआ करता था, उसके बाद जितनी भी स्त्रियाँ हैं, महारानियाँ हैं, वो युद्ध के लिए सम्रांगण में जाया करती थी। ये हमारा देश था और आज भी मातृ सत्तात्मक परिवार है। आज अगर मुझे घर में कोई निर्णय लेना है, घर में खाना क्या बनेगा, घर में सामान कैसे आएगा, कुछ अगर अधिक पैसे चाहिए तो घर के जो बड़े हैं, दादी हैं, नानी हैं, माँ हैं, तो वो मातृ सत्तात्मक परिवार हमारे यहाँ आज भी हैं। आजकल जो चीज़ें हमको वर्तमान में दिखाई दे रही हैं कि बशर्ते अलग अलग जो फील्ड है उसमें महिलाएँ बहुत बढ़ चढ़ के उन्होंने हिस्सा लिया है। आजकल वर्किंग वुमन हो गया है, केवल गृहलक्ष्मी नहीं और गृहलक्ष्मी से कुछ आगे आकर के महिलाएँ हो गई हैं। लेकिन मैं मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में कभी सशक्तिकरण इस तरीके का विषय मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है कि कभी नहीं रहा। हम शुरू से ही प्राचीन काल से ही सशक्त हैं।
राइट तो यहाँ पर ये बात भी आप सभी को के सामने आई है कि बहुत पहले से ही महिलाएँ अपने बल पर, अपने दम पर काम करती आ रही हैं। एक अलग रुतबे में महिलाओं को देखा जा, जा रहा था। तो आज के दौर में वो कोई नई बात नहीं है, पर सिर्फ नाम बदल गए हैं कहा जा सकता है। आपने तो कई महिलाओं को तलवारें और भाल भी चलाना सिखाया है, अपने अपने बल पे, अपने पैरों पर खड़ा होना सिखाया है। किस तरीके की चुनौतियां आपने अपने दौर में देखी हैं?
जी, जैसा सांस्कृतिक आक्रमण पिछले कुछ समय से हुआ है उसके कारण हम ये बोल सकते हैं कि नैतिक मूल्य, व्यवहारिक मूल्य उसमें कमी आई है। इस कारण महिलाओं पर अत्याचार ज़रूर बढ़े हैं और जिस प्रकार की दुष्कर्म की घटनाएँ लगातार बढ़ी हैं, हमारा एक ही मोटिव है कि हम सकारात्मक रूप में प्रयास करें और उस सकारात्मक रूप में प्रयास करना, इसका मतलब अगर नारी स्वयं सशक्त होगी तो शायद इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो नहीं हो पाएंगी।
तलवार चलाना, बंदूक चलाना, इन सब चीज़ों के साथ साथ हम महिलाओं को ये भी सिखाते हैं कि आप जिस प्रकार से अपनी बेटियों को संस्कारित करती हैं वैसे ही आप अपने बेटों को भी संस्कारित करें। जन्म से जब वो संस्कार मिलता है तो जो आदर का भाव मन में आता है तो मुझे लगता है उसके कारण जिस प्रकार का परिप्रेक्ष्य आज हमको सामने दिखाई देता है उसमें मुझे लगता है थोड़े बहुत समय में आगे हम सकारात्मक परिवर्तन देख सकते हैं। हम हमारे जैसे कई लोग, आपके जैसे कई लोग इस प्रकार के बहुत सारे काम कर रहे हैं कि किस प्रकार से समाज में नैतिक और व्यवहारिक मूल्य फिर से जीवंत हों, और मुझे लगता है वास्तव में वही सशक्तिकरण असली होगा।
बिल्कुल, तो यहाँ पर दोनों चीज दिखाई दी है कि लड़कियों को तो संस्कार दिए ही जाएं, साथ में ये ना भूलें कि बेटे को भी संस्कार दें। कई सारी योजनाएं हैं सरकार द्वारा भी चलाई जा रही है, जैसे आज भी पूरे जो न्यूज़पेपर है वो भरे पड़े हैं कि भाई महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए क्या कुछ योजनाएं हैं। क्या आपको वाकई लगता है कि महिलाएं उस योजनाओं का लाभ लेती हैं? योजनाएं तो बहुत सारी मिल गई हैं, पर सारी महिलाएं खुद आगे बढ़कर उन योजनाओं का लाभ लेना चाहती हैं इस तरीके?
आ, मुझे लगता है लेना तो चाहती हैं, लेकिन अवेयरनेस नहीं है। जैसे बहुत पहले इन्होंने एक शौर्य दल करके मध्य प्रदेश सरकार ने गठित किया, उसके बाद वुमन पीसीआर चलाई, लेकिन जागरूकता नहीं होने के कारण उन सब चीज़ों का उतना फ़ायदा नहीं मिल सका। महिला थाना, साइबर सेल, सब जगह महिलाओं के लिए विशेष रूप से आ, पहले उनको प्राथमिकता दी जाए, पहले उनकी सुनवाई हो, इसलिए बहुत सारे काम किए गए। बहुत सारी वकील महिलाएं हैं जो आज मुफ्त में महिलाओं के लिए केस लड़ना चाहती हैं, बहुत सारी महिलाएं हैं जो काउंसलिंग करती हैं। बेसिकली जो एलाइट क्लास है शायद वहाँ उस तरीके की समस्या नहीं है, लेकिन जब हम बस्ती के क्षेत्रों में जाते हैं तो देखते हैं एक महिला जिसका पति उसको शराब पीने के बाद मारता है, अगर आपकी और मैरिज जैसे लोग वहाँ जाते हैं तो वो हमको कहती है कि भाई मेरा पति है मुझे मार रहा है, आपको क्या लेना देना। इस प्रकार की जो दिक्कतें हैं मुझे लगता है इसके लिए सोचने की आवश्यकता है। दूसरा, जब हम बात करते हैं आज भी बाल विवाह हो रहे हैं, आज भी कन्या भ्रूण हत्या हो रही है, आज भी हम देखते हैं कि इतनी पढ़ी लिखी महिलाएं हैं, उसके बाद भी बड़े बड़े डॉक्टर्स के पास जाते हैं कि बेटा ही होना चाहिए। ये जो चीज़ें समाज में है इसको विकृति कहें या मुझे लगता है एक मानसिक जो सोच है वो कहीं ना कहीं किस दबाव में आ रही है, मुझे लगता है इसको ठीक करने की आवश्यकता है। क्योंकि हमारे यहाँ तो यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, ऐसी संस्कृति को मानने वाले हम लोग हैं। और अनसुईया, लक्ष्मीबाई, गीता, चेन्नम्मा का ये देश है, माँ अहिल्या की नगरी में हम बैठे हैं। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो मन को आहत करती हैं। आपने एक प्रश्न किया था कि किस प्रकार का संघर्ष आपको दिखाई देता है, तो मुझे लगता है जब हम लोग फील्ड में काम करते हैं तो जो एक मिडिल क्लास फैमिली की महिलाएं हैं वो बहुत आसानी से हमसे जुड़ती हैं, हमारे साथ फील्ड पे जाना पसंद करती हैं। लेकिन जब हम बस्ती के क्षेत्रों में जाते हैं तो वहाँ उनकी बहुत सारी समस्याएं हैं। सरकार की योजनाएं उनके लिए तो हैं, लेकिन जागरूकता जिस स्तर तक होना चाहिए उस स्तर तक जागरूकता नहीं है। लाभ मिलता भी है, वो लेना भी चाहते हैं, लेकिन वो चीज़ वहाँ तक पहुँच नहीं पाती।
और दूसरा ये हम बात करते हैं कि हम बहुत पढ़े लिखे हो गए हैं। पिछले हफ्ते एक खबर ने मेरा मन बहुत आहत किया, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर ने अपने ससुर को धीमा जहर दिया। ये हम किस ओर जा रहे हैं? हम जो एकल परिवार है उसकी ओर जा रहे हैं कुटुंब को छोड़ करके। तो ये जो सारी चीज़ें मुझे लगता है इसको ठीक करने की ज़रूरत है, तो ही वास्तविक महिला सशक्तिकरण होगा। पुराने समय में जिस प्रकार से हुआ करता था कि हमारी दादी है, नानी है, बड़े-बड़े कुटुंब को एक साथ संभाल के चलती थी, घर में जो भी आता था उसमें सब लोग खुश रहते थे और उसको वो संभाल के चलती थी, संस्कार देने का काम वो करती थी, शिक्षा देने का काम वो करती थी। आज के समय के साथ कदम ताल करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ-साथ उन जीवन मूल्यों को भी साथ में लेकर के चलना ज़रूरी है।
बिल्कुल, तो ये बोल सकते हैं कि अगर परिभाषाएं बदल रही हैं तो कहीं ना कहीं कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स भी वो छोड़कर जा रही है आज के दौर में। तो कई महिलाएं हैं जो हमें देख रही हैं, वो करना तो बहुत कुछ चाहती हैं, पर कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से या तो वो उठ नहीं पा रही हैं या कुछ चीज़ों को, चीज़ों ने उनको झंझोर रखा है, बांधे रखा है। आप उनको क्या कहना चाहती हैं? और एक आइडल अगर हम महिला बोलें आ, आने वाले पंद्रह बीस साल बाद आप क्या देखना चाहेंगे?
बहुत सारे उदाहरण हमारे सामने हम अरुणिमा सिन्हा जी को देखते हैं कि किस प्रकार से संघर्ष करके उन्होंने एवरेस्ट फतेह की। हम मैरी कॉम को देखते हैं कि तीन बच्चों की माँ होने के साथ साथ उन्होंने उस बात को भी जारी रखा और जब वो सांसद वहाँ की चुनी गई तो वो लगातार ऐसी कोई भी उनकी सभा नहीं जिसमें वो अनुपस्थित रही हों। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हमारे सामने हम इंदौर की तरफ ही देखते हैं तो इसको नंबर वन शहर बनाने वाली महापौर हो या लोकसभा की माननीय अध्यक्ष हो, वो इसी शहर से आती हैं। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हमारे सामने हैं कि बहुत संघर्ष करके जिन महिलाओं ने, जब हम सामाजिक क्षेत्र में काम करते हैं तो व्यक्तिगत जो है जीवन वो एक तरफ हो जाता है। और मैं सभी महिलाओं को ये कहना चाहती हूँ कि ज़रूर आगे बढ़िए, आप स्वयं सशक्त हैं, स्वयं को कभी भी दोयम दर्जे का नहीं माने। आप स्वयं का सम्मान करेंगे तो स्वाभाविक है कि जितने भी लोग हैं वो आपका सम्मान करेंगे। एक नारी जब नारी का सम्मान करती है तो उसको देख करके अन्य लोग उस चीज़ों को फॉलो करते हैं। इसीलिए कभी भी किसी भी नारी को हम प्रयास करें कि उसको उतना ही मान सम्मान दें जितने की हम अपेक्षा करते हैं। जिस प्रकार से चैनलों के माध्यम से, टीवी के माध्यम से महिला ही महिला की दुश्मन इस चीज़ को प्रसारित किया जा रहा है, मैं उसकी घोर विरोधी हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि हमारा जो आपस का आदर भाव है वो बढ़े, हम एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें। आज हम कह सकते हैं कि चाहे सास बहू का रिश्ता हो, माँ बेटी का रिश्ता हो या आ, कोई कहीं पर काम करने वाली दो महिलाएं हैं उनका आपस का रिश्ता हो, दोनों एक दूसरे का मान सम्मान करती हैं। अपने जीवन मूल्यों और नैतिक मूल्यों के साथ वो करें और आगे बढ़ें। जीवन में बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए, किसी की साड़ी किसी से सफ़ेद हो सकती है।
किसी के पास किसी से ज़्यादा सोना हो सकता है, लेकिन आपके पास जो है वो आपका स्वयं का है। उसके साथ अपने जीवन को हम कैसे निखार सकते हैं, इसके लिए आगे बढ़े। ईश्वर ने सब में एक विशेष शक्ति दी होती है जो दूसरों से अलग होती है। मुझे लगता है हमको शक्ति को पहचान करके और आगे आना चाहिए, यही सशक्तिकरण है।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि एक सही महिला दुर्गा दुर्गा वाहिनी को चला रही हैं, जो दुर्गा में कहा जाता है कि बहुत सारी शक्तियाँ होती हैं और जैसे कि आपने अपने शब्दों में कहा कि हर महिला में एक शक्ति छुपी होती है, बस ज़रूरत है उसको समझने की, उसको निखारने की। और जब एक महिला एक महिला का सम्मान करने लग जाए तो फिर इस देश को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। दूसरी एक बात बहुत अच्छी कही कि कहीं ना कहीं टीवी सीरियल्स और जो टीवी पर प्रसारित होने वाली चीज़ें हैं वो भी कहीं ना कहीं एक हल्का इफेक्ट छोड़ते हैं, पर छोड़ते हैं, तो उन चीज़ों से बाहर निकलिए, वास्तविक जीवन में आइए, दुनिया में देखने को बहुत कुछ है। माला सिंह जी, आपने हमें अपना कीमती समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की आप सभी को तहे दिल से खूब सारी शुभकामनाएं, बधाइयां। धन्यवाद।